दोस्तों, भारत ने अपने पुराने दोस्तों से कच्चे तेल के आयात को बढ़ा दिया है क्योंकि अब कच्चे तेल के बाजार में एक नया खेल शुरू हो चुका है। अभी तक आपको यही खबरें मिल रही थी कि भारत रशिया से काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पर भारी मात्रा में कच्चा तेल खरीद रहा है, लेकिन समय के साथ रशिया भी डिस्काउंट को काटना शुरू कर चुका है। इसके अलावा रशिया की काफ़ी बड़ी ऑयल सप्लाई पाकिस्तान और कई देशों की तरफ डाइवर्ट हो रही है और इस समय रशिया के पास भी बड़ी मजबूरी है, जिसके कारण वो भारत को ज़्यादा दिनों तक डिस्काउंटेड प्राइस पर कच्चा तेल नहीं बेच सकते। पूरी डेवलपमेंट क्या है आज के इस वीडियो में समझते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, यदि कुछ बेसिक चीजों की बात की जाए तो जब रशिया यूक्रेन वॉर शुरू हुआ तो अमेरिका और यूरोप की तरफ से रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए। सबसे बड़ा सैंक्शंस यही लगाया गया कि रशिया अब अपना कच्चा तेल यूरोपीय मार्केट के अंदर नहीं बेच पाएगा। लेकिन एक तरफ रशिया को अपनी इकोनॉमिक पावर चाहिए थी, इसलिए लगातार वो डिस्काउंटेड प्राइस पर भारत को कच्चा तेल बेचना शुरू कर चुका था। और हमें ये बात भी एक्सेप्ट करनी चाहिए कि रशिया की हेल्प से भारत के अंदर भारी मात्रा में कच्चा तेल आया। भारतीय ऑयल कंपनीज ने बड़े स्तर पर रिफाइन किया और यूरोप सहित कई देशों के अंदर एक्सपोर्ट किया, जिससे भारतीय कंपनियों ने काफी ज्यादा पैसा भी कमाया है। वहीं अगर आपने नोटिस किया हो तो रिसेंटली भारत और रशिया के बीच में जो ट्रेड है वो करीब 50 बिलियन यूएस डॉलर के पास पहुंच चुका है, जिसे 2030 में पहुंचना था। और ऐसा इसलिए कि भारत रशिया से अभी करीब 44 से 45 बिलियन यूएस डॉलर तक का कच्चा तेल मंगा रहा है। हम ये कच्चा तेल रशिया से मंगा रहे हैं, लेकिन रशिया को जो पेमेंट है पहले कुछ समय तक इंडियन रुपीज में करनी पड़ी, इसके बाद चाइनीज युआन और कुछ समय तक यूएस डॉलर में भी की गई। लेकिन रशिया यूएस डॉलर को सही तरीके से स्पेंड नहीं कर सकता क्योंकि वो ज्यादातर चीजें चाइना से इंपोर्ट करते हैं और चाइना अपनी करेंसी यानी युआन को एक्सेप्ट करता है। वहीं अगर बात की जाए भारतीय रुपीज में ट्रेड करने की तो भारत के पास कुछ खास ऐसी चीजें नहीं है जो रशिया के अंदर एक्सपोर्ट कर सके, और फिर भी हम 4 से 5 बिलियन यूएस डॉलर की चीजें रशिया के अंदर एक्सपोर्ट कर देते हैं। और इतने बड़े ट्रेड डेफिसिट होने की वजह से रशिया भारत को ज्यादा दिनों तक डिस्काउंट नहीं देने वाला है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ भारत ने अपने पुराने दोस्त यानी Middle East, Iraq, UAE, Saudi Arabia जैसे देशों से कच्चे तेल की सप्लाई बढ़ा दी है। और मिडिल ईस्ट के ज्यादातर वो देश जो बड़ी मात्रा में कच्चा तेल प्रोड्यूस करते हैं वो कहीं ना कहीं ओपेक या फिर ओपेक प्लस कंट्रीज के मेंबर हैं। और ओपेक और ओपेक प्लस में अभी तक यही डिसाइड किया जा रहा है कि कच्चे तेल के प्रोडक्शन को कट किया जाए ताकि मार्केट के अंदर कच्चे तेल की कीमतों को बढ़ाया जा सके। लेकिन इस लिस्ट में होने के बावजूद भी UAE अपने ऑयल प्रोडक्शन बढ़ा रहा है। और वहीं दूसरी तरफ अमेरिका ने क्रूड ऑयल के प्रोडक्शन बढ़ा दिए हैं और वेनेजुएला के ऊपर लगाए गए रेस्ट्रिक्शन हटाए जा चुके हैं, जिसकी वजह से कच्चे तेल की कीमतें कितनी भी ऊपर करने की कोशिश की जाए मिडिल ईस्ट के कंट्रीज की तरफ से, ये नीचे ही गिरते चली जा रही हैं। और आप कह सकते हैं कि एक बार फिर भारत के सामने बड़े ऑफर आ चुके हैं। भारत कच्चा तेल भारी मात्रा में खरीद के रिफाइन करके एक्सपोर्ट कर सकता है क्योंकि भारत के पास दुनिया का काफी बड़ा रिफाइनिंग नेटवर्क है। और अब UAE से फाइनल डील होने वाली है, जहां पर UAE भारत को अब डिस्काउंटेड प्राइस पर कच्चा तेल ऑफर करेगा, जो कि आज की सबसे बड़ी खबर है। बाकी आपका इस पर क्या सोचना है हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।